बच्चों, यह वीडियो कक्षा सात के लिए है। नई दीपमणि का पाठ्य पुस्तक के वीडियो के इस भाग में व्याकरण भाग के पश्चात आज हम लोग पाठ वर्णन को जानेंगे। जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि हर एक पाठ में जो भी व्याकरण के बिंदु होंगे उस पर पहले हम लोग चर्चा करेंगे और उसके पश्चात पाठ वर्णन को जानेंगे। इस पाठ में वार्तालाप है। वार्तालाप में तुम का जवाब मैं के रूप में दिया जाता है, तो तुम के लिए तुम का प्रयोग करते हैं और मैं के लिए अहम का प्रयोग करते हैं। तो क्रमशः त्वम युवाम यूयम के स्थान पर अहम आवाम वयम का प्रयोग किया जाता है। और इसके साथ ही लट लकार और लृट लकार यानी वर्तमान काल और भविष्यत काल के धातु पदों के परिवर्तन के बारे में भी मैंने इसके पिछले वीडियो में बताया था। जैसा कि इस पाठ में देख रहे हैं, यहाँ पर वार्तालाप में जो शुरुआत है वार्तालाप में, उसमें कुछ शब्द अव्यय के शब्द आए हैं। तो इस पाठ में आने वाले अव्यय के शब्द हैं, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, त्वम कुत्र गच्छसि। तो कुत्र का मतलब होता है कहाँ, अत्र का मतलब यहाँ, तत्र का मतलब वहाँ। इस प्रकार से अव्यय अव्यय वे शब्द होते हैं जिनका प्रयोग वाक्य में अपने अलग रूप में होता है, उसमें कोई भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है और परिवर्तित होता है। काल, वचन, लिंग, काल, कारक आदि किसी भी रूप का, किसी भी चीज़ का, किसी भी स्थिति का उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। वे शब्द अव्यय के शब्द होते हैं और वह ज्यों के त्यों वाक्य में अपने रूप में बने रहते हैं। और जो अपने रूप में बने होते हैं उसे हिंदी में अविकारी के नाम से जान, जाना जाता है, संस्कृत में उसे ही अव्यय के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर कुछ संस्कृत के अव्यय शब्द हिंदी के शब्दों के अर्थों के साथ में इस प्रकार से हैं जो इस पाठ में आए हैं। वह यहाँ पर मैंने ऑलरेडी संकलित किया है, इसमें देख सकते हैं। कुत्र का मतलब होता है कहाँ, एव का मतलब ही, तत्र मतलब वहाँ, पृष्ठतः भी शब्द आया है, पृष्ठतः का मतलब होता है पीछे, अपि का मतलब भी होता है, यदा कदा मतलब जब कभी होता है उसका अर्थ, अधुना का मतलब अब होता है, किमपि मतलब किम मतलब कुछ, क्या भी कह सकते हैं, लेकिन इसमें कहेंगे कुछ भी, क्योंकि वाक्य में उसका सटीक अर्थ कुछ भी आता है, इसलिए कुछ भी है। अद्य मतलब आज, सह मतलब साथ, परम मतलब परंतु, जिसे लेकिन भी कह सकते हैं, अद्यत्वे मतलब आजकल, किमर्थम मतलब क्यों या किस लिए, स्व मतलब आने वाला कल, प्रति मतलब किसी ओर में, जैसे विद्यालय विद्यालयम प्रति कहते हैं विद्यालय की ओर, पुस्तकालयम प्रति पुस्तकालय की ओर, गृहम प्रति कहते हैं तो घर की ओर। तो इस प्रकार से इसका प्रयोग किया जाता है, प्रति का प्रयोग की ओर के लिए। अन्यथा मतलब नहीं, नहीं तो, हम्म वरन वरना भी कहते हैं इसको, यानी अन्यथा अन्यथा का भी प्रयोग किया जाता है, लेकिन अन्यथा अन्यथा का अर्थ नहीं तो होता है और तदा का मतलब तब, यदा मतलब जब होता है। तो इस प्रकार से ये अव्यय के शब्द हैं जिनका प्रयोग इस पाठ में किया गया है। इसके साथ ही इसमें लट लकार और लृट लकार के शब्दों का भी प्रयोग किया गया है और वह पाठ के वाक्य के अनुवाद इस प्रकार से हैं। यहाँ पर अंबिका और सारिका के बीच में वार्तालाप है, बातचीत है, जो इस प्रकार से है। कहते हैं कि कहा गया है, सारिके त्वम कुत्र गच्छसि। अंबिका सारिका को कहती है, सार, सारिके यानी सारिका तुम कहाँ जाती हो? त्वम मतलब तुम, कुत्र गच्छसि तुम कहाँ जाती हो? तो सारिका कहती है, अंबिके अहम स्वमातुलस्य गृहं गच्छामि, मैं अपने मामा के घर जाती हूँ। स्वमातुलस्य मतलब अपने मामा के, और गृहम घर, और गच्छामि, अहम स्वमातुलस्य गृहं गच्छामि, मैं अपने मामा के घर जाती हूँ। ऐसा सारिका अंबिका को कहती है। तो यह अंबिके के साथ में वाक्य है। अंबिका फिर पूछती है, त्वम मातुलस्य गृहं तब मातुलस्य गृहं कुत्र अस्ति। तब मतलब तुम्हारा, तब मातुलस्य गृहं कुत्र अस्ति यानी तुम्हा, तुम्हारे मामा का घर कहाँ है। तब मतलब तुम्हारा यानी तुम्हारे मामा का घर कहाँ है। तो सारिका कहती है, मम मातुलस्य गृहं कमला नगरे अस्ति, मेरे मामा का घर कमला नगर में है। फिर अंबिका कहती है, कमला नगरे एव मम पितामहस्य गृहम अस्ति, यानी कमला नगर में ही, कम, कमला नगरे एव, कमला नगर में ही मेरे दादाजी का घर है, यानी उसके दादाजी का भी घर कमला नगर में ही है, इसलिए ऐसा वह बताती है अंबिका। तो इसलिए वही है कमला, कमला नगरे एव मम पितामहस्य गृहम अस्ति, कमला नगर में ही मेरे दादाजी का घर है। तो सारिका कहती है, तत्र अम्बा नामना चित्रागारम अस्ति। चित्रागारम मतलब होता है सिनेमा घर। वहाँ अम्बा नाम से, यानी अम्बा नाम का, नाम का कह सकते हैं, नाम से हो भी होता है, तो वहाँ अम्बा नामक सिनेमा घर है। हम्म, तो वहाँ अम्बा नामक एक सिनेमा घर है। तस्य पृष्ठतः यानी उसके पीछे, पृष्ठ मतलब पीछे, तस्य पृष्ठतः एव उसके पीछे ही मम मातुलस्य गृहमस्ति, मेरे मामा का घर है, यानी वह लोकेशन बतलाती है। तत्र यानी वहाँ कमला नगर में तत्र अम्बा नामना चित्रागारम अस्ति, वहाँ अम्बा नाम से एक सिनेमा घर है। तस्य पृष्ठतः एव, उसके पीछे ही मम मातुलस्य गृहम अस्ति, मेरे मामा का घर है। फिर अंबिका कहती है तत्र एव मम पितामहस्य गृहम अपि अस्ति, यानी वहाँ ही मेरे दादाजी का घर भी है। तत्र एव मतलब वहाँ और ही, वहाँ ही मम पितामहस्य मेरे दादाजी का गृहम अपि अस्ति, घर भी है, यानी वहाँ ही मेरे दादाजी का घर भी है, यानी कमला नगर में उसी स्थान पर है। अहम अपि यदा कदा तत्र गच्छामि, मैं भी जब कभी वहाँ जाती हूँ, यानी जब इच्छा करता है तो वह जाती है, तो ही यदा कदा तत्र गच्छामि, तो यदा कदा मतलब जब कभी होता है। अहम अपि मैं भी जब कभी वहाँ जाती हूँ, तो अहम अपि यदा कदा तत्र गच्छामि। इस प्रकार से इसमें यहाँ पर सुंदर ढंग से जैसा कि देख रहे हैं वाक्य में अव्यय शब्दों का भी प्रयोग है और यह अनुवाद इस प्रकार से अनुवाद छोटे छोटे लघु वाक्य हैं, इसलिए इसका अनुवाद का अभ्यास भी भी करना है, तो इसलिए यह अनिवार्य है, तो इसे ध्यान देंगे। इसमें अपि मतलब भी होता है, यदा कदा मतलब जब कभी, तत्र मतलब वहाँ और गच्छामि मैं भी जब कभी वहाँ जाती हूँ। सारिका फिर कहती है अहम अधुना एव गच्छामि, मैं अब ही, अधुना मतलब अब, एव मतलब ही, तो मैं अब ही जाती हूँ मतलब मैं अभी जाती हूँ। इसके बाद जो है अगले पृष्ठ में यहाँ अम्बा यानी अंबिका बोलती है कि किम तत्र किमपि प्रयोजनमस्ति, यानी वहाँ जाने का प्रयोजन पूछती है, यानी वहाँ जाने का कुछ आयोजन है या क्या, इस प्रकार से वह कुछ जानना चाहती है, वहाँ जाने का क्या प्रयोजन है, क्या काम है, इसलिए इसी प्रयोजन में, में पूछा गया है। किम तत्र किमपि प्रयोजनमस्ति, क्या वहाँ कुछ भी, यानी क्या वहाँ कुछ काम है, इस प्रकार से कहती है। क्या वहाँ कुछ काम है, तो कुछ भी कहते हैं इसको, तो उसी अर्थ में है क्या वहाँ कुछ काम है, प्रयोजन है, यानी क्या वहाँ कुछ काम है, तो उसे इस प्रकार से कहेंगे किम तत्र किमपि प्रयोजनमस्ति, क्या वहाँ कुछ काम है, ऐसा वह पूछती है। तो सारिका कहती है आम अद्य राहुलस्य जन्मदिवसम अस्ति, आज राहुल का जन्म जन्मदिन है। तो जन्मदिवसम जन्मदिन, राहुल उसका भाई होगा, तो यानी मामा का लड़का, तो उस इस प्रकार से इसलिए उसके यहाँ पर सीधे रूप में उसके उसका नाम की चर्चा है। तो अद्य राहुलस्य जन्मदिवसम अस्ति, आज राहुल का जन्मदिन जन्मदिन है। तत्र उत्सवस्य आयोजनं भवति, वहाँ उत्सव का आयोजन होता है। तो जिस दिन जब जन्म दिवस होता है तो वहाँ पार्टी होती है, उस पार्टी को उत्सव कहते हैं। यहाँ पर त्यौहार नहीं कर सकते क्योंकि वह फंक्शन होता है और फंक्शन को पार्टी भी कहा जा सकता है। तो इस प्रकार से वहाँ उत्सव का आयोजन होता है। तत्र उत्सवस्य आयोजनं भवति। त्वम् अपि मया सह चल, तुम भी मेरे साथ चलो। यहाँ पर चल शब्द का प्रयोग लोट लकार का के शब्द का प्रयोग किया है। आगे जो है इसकी चर्चा हम लोग करेंगे। लोट लकार अनुज्ञा सूचक में आता है। अताम तो आनी आव आम का प्रयोग मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष में हम लोग इस प्रकार से करते हैं। ठीक है, तो इसलिए इसका प्रयोग यहाँ पर किया जाएगा इस प्रकार से। तो वही है चल, तो त्वम हम्म त्वम अपि मया सह चल, तुम भी मेरे साथ चलो। तो अंबिका कहती है न न, मतलब नहीं नहीं। अहम विद्यालयस्य पुस्तकालयं पुस्तकानि आनेतुं गच्छामि, नहीं नहीं, मैं विद्यालय के पुस्तकालय यानी विद्यालय की लाइब्रेरी किताबें लाने के लिए जाती हूँ। आने तुम मतलब लाने के लिए, किताब किताबें लाने के लिए। हम्म तो मैं विद्यालय के पुस्तकालय किताबें लाने के लिए जाती हूँ। सारिका कहती है परम अद्यत्वे अवकाशाः सन्ति, परंतु आजकल तो छुट्टियां हैं। त्वं किमर्थं विद्यालयं गमिष्यसि, तुम क्यों विद्यालय है, त्वं किमर्थं विद्यालयं गमिष्यसि, तुम क्यों विद्यालय जाओगी, ऐसा वह उसको पूछती है, बोलती है। वही है किमर्थम मतलब क्यों है, अद्यत्वे आजकल, तो अद्यत्वे अवकाशाः सन्ति, परम अद्यत्वे अवकाशाः सन्ति, परंतु आजकल तो अवकाश है यानी आजकल तो छुट्टियां हैं, ऐसा वह कहती है। त्वं किमर्थम विद्यालयं गमिष्यसि, तुम क्यों विद्यालय जाती हो। तब अंबिका कहती है अस अस्माक अस्माकम अवकाशाः सन्ति, यानी हम लोगों की छुट्टियां हैं, क्लास बंद होता है तो बच्चों की छुट्टियां होती हैं, उसी इसलिए कहती है अस्माकम अवकाशाः सन्ति, हमारी छुट्टियां हैं। परम विद्यालयस्य कार्यालये पुस्तकालये च कार्याणि भवन्ति, परंतु विद्यालय के कार्यालय में यानी ऑफिस में और पुस्तकालय यानी लाइब्रेरी में काम होते हैं, कार्याणि भवन्ति, काम होते हैं यानी लाइब्रेरी भी खुला है। और उसे तो लाइब्रेरी में काम था, इसलिए वह बतलाती है कि विद्यालय के कार्यालय में, परंतु विद्यालय के कार्यालय में और पुस्तकालय में काम होते हैं। परम विद्यालयस्य कार्यालये पुस्तकालये च कार्याणि भवन्ति, परंतु विद्यालय के कार्यालय में और पुस्तकालय में काम होते हैं। इसके बाद नीचे है, सारिका कहती है, अद्य तु अहम मातुलस्य गृहं गच्छामि, आज तो मैं मामा के घर जाती हूँ। श्वः अहम अपि चलिष्यामि, कल मैं भी चलूँगी। स्व मतलब आने वाला कल, तो आने वाले कल को स्व कहते हैं, बीते हुए कल को हय कहा जाता है, अद्य को तो आज कहा जाता है, जैसा कि पहले भी देखे। तो इस प्रकार से यह सभी अव्यय के ही शब्द हैं, तो इसमें स्व का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। स्व का प्रयोग जब भी किया जाता है तो क्रिया इसमें लृट लकार भविष्यत काल की होती है, तो इसलिए यहाँ पर चलिष्यामि का प्रयोग किया गया है। तो स्व अहम अपि चलिष्यामि, वह अपने बारे में बतलाती है। आज तो, तू मतलब तो होता है, आज तो मैं मामा के घर जाती हूँ। अद्य तु अहम मातुलस्य गृहं गच्छामि, आज तो मैं मामा के घर जाती हूँ। स्व, स्व अहम अपि चलिष्यामि, कल मैं भी चलूँगी। तो सारिका कहती है स्व, स्व अहम अपि त्वया सह गमिष्यामि, कल मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी। परम अद्य तु अहम पुस्तकालयं प्रति गच्छामि एव, यानी कि आज तो वह पुस्तकालय के की ओर जाएगी ही, इसलिए वह ऐसा बतलाती है। कहती है कि स्व, स्व अहम अपि, यानी कल मैं भी, त्वया सह, त्वया का प्रयोग तृतीया विभक्ति का प्रयोग सह के योग में किया जाता है, इसलिए यहाँ पर कहा है मया सह में भी, मया में भी तृतीया विभक्ति है, वैसे ही त्वया सह तुम्हारे साथ, तुम्हारे शब्द सुनने में षष्ठी विभक्ति का लगता है, लेकिन इसमें विभक्ति तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, जैसा कि कारक में होता है, जान, आप जानते भी हैं, उस अनुसार से यहाँ पर त्वया का प्रयोग किया गया है। त्वया सह गमिष्यामि, कल मैं, कल मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी, परंतु, परम मतलब परंतु, अद्य तु आज तो मैं, अहम, अद्य तु अहम आ, पर, परंतु आज तो मैं पुस्तकालयं प्रति गच्छामि एव, पुस्तकालय की ओर जाऊंगी ही, पुस्तकालय की ओर जाऊंगी ही, तो पुस्तकालय की के तरफ जाने को प्रति कहते हैं, तो पुस्तकालय की ओर जाऊंगी ही, यानी गच्छामि एव, पुस्तकालय की ओर जाऊंगी ही, यानी निश्चित रूप से जाऊंगी ही। उसके बाद सारिका कहती है भवतु। भवतु का प्रयोग अपनी सहमति दर्शाने के लिए ठीक है, अच्छा है कहते हैं, हाँ ऐसा ही हो इसके अर्थ में, तो ठीक है यहाँ पर लेंगे। तो कहती है भवतु त्वम गच्छ, तुम जाओ, अहम अपि चलिष्यामि, मैं भी चलती हूँ, मैं भी चलूँगी। हम्म, चलिष्यामि चलूँगी। कहते हैं त्वं गच्छ, तुम जाओ, अहम अपि चलिष्यामि, मैं भी चलूँगी, अन्यथा, अन्यथा मतलब नहीं तो, अन्यथा माता क्रोतस्यति मतलब क्रोतस्यति मतलब क्रोध करेंगी। हम्म, कहती है कि भवतु मतलब ठीक है, त्वं गच्छ तुम जाओ, यहाँ पर भी अ, अ का प्रयोग किया गया है, जाओ ऑर्डर के अर्थ में, तुम जाओ, अहम अपि चलिष्यामि मैं भी चलूंगी, अन्यथा माता क्रोतस्यति नहीं तो माँ क्रोध करेगी। स्व मेलिष्यावः मतलब कल हम दो मिलेंगे, हम दोनों मिलेंगे, तो स्व मेलिष्यावः कल मिलेंगे, तदा पुस्तकालयम गमिष्यावः फिर पुस्तकालय जाएंगे, यानी तब पुस्तकालय जाएंगे। इस प्रकार से आप अनुवाद भी कर सकते हैं। तो इसके अनुसार से इस वीडियो को ध्यान से सुने और इसे अपने सुविधा के अनुसार से रिपीट करें। लाइन वाइज इसे जो है हिंदी के अर्थों के साथ में लिखें और इन वाक्यों को बोलने का प्रयास करें। जब आप इस वीडियो को सुने तो इसे अपने पुस्तक को खोलकर सामने में रखें और साथ-साथ में इन वाक्यों को देखें। ये उच्चारण के साथ इस प्रकार से है। सारिके त्वं कुत्र गच्छसि? अंबिके अहं स्वमातुलस्य गृहं गच्छामि। तव मातुलस्य गृह, गृहं कुत्र अस्ति? मम मातुलस्य गृहं कमलानगरे अस्ति। कमलानगरे एव मम पितामहस्य गृहम् अस्ति। तत्र अम्बा नाम्ना चित्रागारम् अस्ति। तस्य पृष्ठतः एव मम मातुलस्य गृहम् अस्ति। उसके बाद में अंबिका कहती है तत्र एव मम पितामहस्य गृहम् अपि अस्ति। अहम् अपि यदा कदा तत्र गमिष्यामि। तो सारिका कहती है अहम अधुना एव गच्छामि। इस प्रकार से है। फिर है किम तत्र किमपि प्रयोजनम अस्ति? तो सारिका कहती है आम अद्य राहुलस्य जन्मदिवसम् अस्ति, तत्र उत्सवस्य आयोजनं भवति, त्वम् अपि मया सह चल। तो अंबिका कहती है न न अहं विद्यालयस्य पुस्तकालयं पुस्तकानि आनेतुं गच्छामि। सारिका कहती है, परम अद्यत्वे अवकाशाः सन्ति, त्वं किमर्थं विद्यालयं गमिष्यसि? फिर अंबिका कहती है, अस्माकम् अवकाशाः सन्ति, परं विद्यालयस्य कार्यालये पुस्तकालये च कार्याणि भवन्ति। फिर सारिका कहती है, अद्य तु अहं मातुलस्य गृहं गच्छामि, श्वः अहम् अपि चलिष्यामि। फिर अंबिका कहती है, सारिके श्वः अहम् अपि त्वया सह गमिष्यामि, परम् अद्य तु अहं पुस्तकालयं प्रति गमिष्यामि एव। फिर सारिका कहती है, भवतु त्वं गच्छ, अहम् अपि चलिष्यामि, अन्यथा माता क्रोधस्यति। श्वः मेलिष्यावः तदा पुस्तकालयं गमिष्यावः। तो इस प्रकार से बोलकर पढ़ने का अभ्यास करेंगे और इसको शुरू से जितनी बार हो सके इसे रिपीट करें और इसे सुनें तथा अपने दोस्तों में शेयर करें और इन अर्थों को बोलकर पढ़कर याद करेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। यहाँ पर भी नए शब्द दिए हुए हैं और इसके साथ में कुछ अव्यय के शब्द मैंने आपको पहले भी पूर्व में दिखलाए थे, यह सभी अव्यय के शब्द हैं। तो इस प्रकार से इसे बोलकर पढ़कर याद करेंगे। अपनी उत्तर पुस्तिका में इस प्रकार से लिख लें। अंत के इस भाग को आप रोक कर देख सकते हो। इस प्रकार से लिख लेंगे तो आपको समझने में परेशानी नहीं होगी और इसे लिखने के पश्चात इसके प्रश्नोत्तरों को हल करने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।